हेलो एवरीवन, शादी और पार्टियों में एक चीज़ है जो हमेशा हम लोग को मिलती है, वो है आलू परवल की सब्ज़ी। वैसे अगर हम लोग किसी रेस्टोरेंट या ढाबे पे भी जाते हैं ना तो ये सब्ज़ी मिलती ही मिलती है और खाने में बहुत ज़बरदस्त लगती है। तो सेम उसी टेस्ट की सब्ज़ी आज हम बनाएँगे परवल की। यहाँ पे मैंने आधा केजी परवल को इस तरीके से बीच बीच टुकड़ों से काट लिया है। मतलब पहले एक परवल को दो टुकड़ों में करेंगे और फिर बीच से कट लगा देंगे और अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे। कढ़ाई में डाल देंगे थोड़ा सा तेल और हाई फ्लेम पे हम परवल को फ्राई करेंगे, लेकिन पहले डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी पाउडर, जिससे इसका कलर अच्छा आएगा। और हाई फ्लेम पे ही हमें परवल को लगभग 10 मिनट तक अच्छे से फ्राई करना होगा, क्योंकि नमक हमने डाला है ना परवल में तो ये पानी छोड़ देगा। तो हमें इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर पूरा चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पे 10 मिनट तक हमने परवल को बहुत ही अच्छे से हाई फ्लेम पे फ्राई किया, इसका कलर टोटली चेंज हो गया है। कुकर में इसे हम बनाएंगे तो कुकर में डाल देंगे फिर से थोड़ा सा तेल, उसमें जाएगा आधा चम्मच जीरा, थोड़ा सा गोल मिर्च, बिल्कुल ज़रा सा अदरक को कूट के डाल देंगे, दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता और गरम मसाला। आप अपने टेस्ट के अनुसार गरम मसाला डालिए। एक बड़े से प्याज को पतले पतले स्लाइसेस में काट लेंगे, उसे डाल देंगे और प्याज अच्छे से गल जाए और सब्जी में एक बहुत ही स्वादिष्ट टेस्ट आता है, उसके लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चीनी। इस तरीके से आप सब्जी बनाइएगा, सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनेगा। अब ढक करके प्याज को भी हम पाँच छः मिनट तक हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे ताकि सॉफ्ट भी हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे प्याज का कलर चेंज हो गया है। इसमें जाएगा मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा ही चम्मच हम इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे। साथ में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। सारी चीज़ों को एक बार मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसे चार पाँच मिनट तक भून लेंगे। पानी हमने इसलिए डाला है कि मसाले जले नहीं और कुकर में बना रहे हैं ना तो ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाएगा। तो ये देखिए थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें एक छोटे साइज़ के टमाटर को डाल देंगे, बिल्कुल छोटा सा टमाटर। थोड़ा पानी और डाल देंगे, सबको मिक्स कर लेंगे और कुकर में हम लगा देंगे चार पाँच सीटी हाई फ्लेम पे। इससे मसाले अच्छे से पक भी जाएंगे, सब्ज़ी झटपट बनेगी और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो यहाँ पे हमने कुकर में सीटी लगा लिया है और ये देखिए मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए मसाले बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं।
एक बार सारी चीज़ों को कर लेंगे मिक्स और सब्ज़ी में अच्छा कलर आए, इसके लिए हम डाल देंगे आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। और इसे हमें तब तक फ्राई करना होगा ना जब तक इनसे ऑयल रिलीज़ ना होने लगे। लेकिन उसके पहले हम इसमें डाल देते हैं आलू। तो चार छोटे बड़े साइज़ के आलू को मैंने बॉयल कर लिया था तो उसे टुकड़ों में काट लेंगे और डाल देंगे। आप टुकड़ों में काट के डालिए या फिर तोड़ के डालिए, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। साथ में फ्राई किए हुए परवल को भी डाल देंगे। अब मसालों के साथ हम आलू और परवल को बीच मतलब कि लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पे ही हम चार पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे जब तक इनसे ऑयल रिलीज़ ना होने लगे। तो यहाँ पे देखिए सब्ज़ी को हमने कितने अच्छे से फ्राई कर लिया है और इनसे ऑयल भी रिलीज़ हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक ग्लास पानी मतलब जितना ग्रेवी लगाना हो, लेकिन इसका जो ग्रेवी है वो ठीक ही बनता है। तो जिस कढ़ाई में हमने परवल फ्राई किया था ना, उसमें ऑयल लगा हुआ था बहुत सारा तो उसी में एक गिलास पानी डाले हैं और उसको सारी सब्जियों में डाल दिए हैं। पानी डालने के बाद से अब सब्ज़ी में एक उबाल आने देंगे और उसके बाद गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही स्वादिष्ट हमारी aaloo parwal ki sabji बनकर के रेडी है। तो लाइफ में खाइए, पीजिए और मज़े कीजिए। Thanks for watching.